Hello friends, welcome to DC training Pratapgarh, Uttar Pradesh. दोस्तों, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में इकतीस हजार दो सौ सतहत्तर शिक्षकों को दोस्तों प्राथमिक विद्यालय में सहायक अध्यापक पद पर नियुक्ति की सौगात मिली है और ये माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ के कर कमलों द्वारा लखनऊ के पाँच शिक्षकों को नियुक्ति पत्र निर्गत किया गया। इस अवसर पे माननीय मुख्यमंत्री जी ने शिक्षकों से आह्वान किया है कि वो टेक्नो सेवी हैं, इसलिए अपने दायित्वों का कुशलतापूर्वक ईमानदारी से निर्वहन करें, बच्चों को ईमानदारी से पढ़ाएँ। तो दोस्तों, 16 अक्टूबर 2020 को माननीय मुख्यमंत्री जी का क्या उद्बोधन रहा पूरा का पूरा और बेसिक एजुकेशन की क्या तस्वीर है, दोस्तों हम इस वीडियो के माध्यम से आपके समक्ष प्रस्तुत करने जा रहे हैं। दोस्तों, पत्र सूचना शाखा, मुख्यमंत्री सूचना परिसर, सूचना एवं जनसंपर्क विभाग, उत्तर प्रदेश, माननीय मुख्यमंत्री द्वारा परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में चयनित इकतीस हजार दो सौ सतहत्तर सहायक अध्यापकों को नियुक्ति पत्र वितरण कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया। मुख्यमंत्री ने जनपद लखनऊ हेतु चयनित पाँच सहायक अध्यापकों को नियुक्ति पत्र वितरित किए। सभी सफल अभ्यर्थियों का चयन निष्पक्ष एवं पारदर्शी ढंग से किया गया। माननीय मुख्यमंत्री, राज्य सरकार युवाओं को नौकरी देने के प्रति अत्यंत गंभीर है। राज्य सरकार द्वारा अब तक लगभग तीन लाख युवाओं को नौकरियाँ दी गई। भविष्य में तीन लाख युवाओं को नौकरियाँ देने का लक्ष्य है। परिषदीय विद्यालयों में पढ़ाने वाले शिक्षकों को अपने दायित्वों का निर्वहन भली भांति करना होगा। राज्य सरकार द्वारा विगत साढ़े तीन वर्षों में प्रदेश की बेसिक शिक्षा को सुदृढ़ करने के लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी, छात्र देश का भविष्य होते हैं, अतः बेसिक स्कूलों में पढ़ने वाले छात्रों को अच्छी शिक्षा मिलनी चाहिए ताकि उनका नींव मजबूत बन सके। मुख्यमंत्री जी, वर्तमान राज्य सरकार के सकारात्मक प्रयासों से परिषदीय विद्यालयों में 50 लाख छात्रों की वृद्धि हुई। प्रदेश के एक लाख उनसठ हजार परिषदीय विद्यालयों में 18 मूलभूत अवस्थापना सुविधाओं के संतृप्तिकरण हेतु ऑपरेशन कायाकल्प अभियान संचालित है। राज्य सरकार के प्रयासों से आज प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों में मौजूद परिषदीय विद्यालयों की तस्वीर बदल गई है। माननीय मुख्यमंत्री जी, माननीय मुख्यमंत्री जी ने वीसी के माध्यम से कई जनपदों के चयनित अभ्यर्थियों से वार्ता कर उन्हें बधाई दी। दोस्तों, बात करते हैं लखनऊ से, और ये 16 अक्टूबर 2020 का दिन बहुत से बेरोजगार अभ्यर्थियों की ज़िंदगी में एक ज्योति के रूप में आया, एक रोशनी के रूप में आया, एक सुवास के रूप में आया, एक महक के रूप में आया। उनके कैरियर को शेप करने का डे कहा जा सकता है इसे।
और उत्तर प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी ने कहा कि राज्य सरकार द्वारा विगत साढ़े तीन वर्षों में प्रदेश की बेसिक शिक्षा को सुदृढ़ करने के लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि छात्र देश का भविष्य होते हैं, अतः बेसिक स्कूल में पढ़ने वाले छात्रों को अच्छी शिक्षा मिलनी चाहिए ताकि उनकी नींव मजबूत बन सके। उन्होंने कहा कि इसके लिए परिषदीय विद्यालयों में पढ़ाने वाले शिक्षकों को अपने दायित्वों का निर्वहन भली भांति करना होगा, उन्हें बच्चों को पूरी मेहनत से पढ़ाना होगा। उन्होंने कहा कि बेसिक शिक्षकों के हाथ में देश का भविष्य है, अतः उन्हें पूरी गंभीरता से कार्य करना होगा। माननीय मुख्यमंत्री जी ने यह विचार आज यहाँ अपने सरकारी आवास पर आयोजित सहायक अध्यापकों को नियुक्ति पत्र वितरण कार्यक्रम को संबोधित करते हुए व्यक्त किए। इस अवसर पर उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद द्वारा संचालित परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में नवचयनित इकतीस हजार दो सौ सतहत्तर सहायक अध्यापकों को नियुक्ति पत्र वितरण कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार युवाओं को नौकरी देने के प्रति अत्यंत गंभीर है। राज्य सरकार द्वारा अब तक लगभग तीन लाख युवाओं को नौकरियां दी गई हैं। भविष्य में तीन लाख युवाओं को नौकरियां देने का लक्ष्य निर्धारित किया गया। उन्होंने कहा कि आज के इस नियुक्ति पत्र वितरण कार्यक्रम से इसकी शुरुआत हो गई है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा कि प्रदेश के बेसिक शिक्षा विद्यालयों में पढ़ने वाले 1.8 करोड़ बच्चों को अच्छी शिक्षा की आवश्यकता है। इसके लिए पर्याप्त संख्या में शिक्षकों की आवश्यकता थी। राज्य सरकार द्वारा उनहत्तर हजार शिक्षकों की नियुक्ति की प्रक्रिया प्रारंभ की गई थी। प्रयास तो ये था कि इसके तहत वर्ष 2019 में ही अभ्यर्थियों का चयन कर उन्हें नियुक्ति दी जाए, परंतु कुछ अड़चनों के कारण इसमें विलंब हुआ। उन्होंने कहा कि सभी सफल अभ्यर्थियों का चयन निष्पक्ष एवं पारदर्शी ढंग से किया गया है। इस भर्ती के माध्यम से आज इकतीस हजार दो सौ सतहत्तर शिक्षकों को नियुक्ति पत्र वितरण का शुभारंभ किया गया है। उन्होंने अपेक्षा की कि सफल अभ्यर्थी परिषदीय विद्यालयों के बच्चों को अच्छी शिक्षा उपलब्ध कराएंगे। माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा कि शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में राज्य सरकार द्वारा शिक्षा मित्रों को वेटेज दिया गया और उन्हें शिक्षक बनने का मौका मिला। उन्होंने कहा कि इकतीस हजार दो सौ सतहत्तर सफल अभ्यर्थियों में से छः हजार छः सौ पचहत्तर शिक्षा मित्र हैं। भर्ती में आरक्षण का पूरा ध्यान रखा गया है। चयनित सफल अध्यापकों में पंद्रह हजार नौ सौ तैंतीस अनारक्षित श्रेणी, आठ हजार पाँच सौ तेरह ओबीसी, छः हजार छः सौ पंद्रह अनुसूचित जाति तथा दो सौ सोलह अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थी शामिल हैं। उन्होंने कहा कि भर्ती प्रक्रिया पूर्णतया पारदर्शी और निष्पक्ष होने के कारण सभी सफल अभ्यर्थी प्रतिस्पर्धा में सफल होने के कारण नियुक्ति पा रहे हैं। नियुक्तियों में सभी मानकों का पालन किया गया है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा कि राज्य सरकार के अथक प्रयासों से पिछले साढ़े तीन वर्षों में बेसिक शिक्षा में काफ़ी परिवर्तन हुआ है।
पूर्व में जहां 1.34 करोड़ छात्र परिषदीय विद्यालयों में पढ़ रहे थे, वहीं वर्तमान राज्य सरकार के सकारात्मक प्रयासों से इसमें 50 लाख छात्रों की वृद्धि हुई। इसमें स्कूल चलो अभियान ने बड़ी भूमिका निभाई। राज्य सरकार भर्ती के माध्यम से शिक्षकों की कमी को पूरा करने के अथक प्रयास कर रही है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा कि राज्य सरकार द्वारा बेसिक शिक्षा को मजबूत करने के लिए अवस्थापना सुविधाओं को उच्चीकृत किया गया है। प्रदेश के 1.59 लाख परिषदीय विद्यालयों में 18 मूलभूत अवस्थापना सुविधाओं के संतृप्तिकरण हेतु वर्ष 2018 से ही ऑपरेशन कायाकल्प अभियान संचालित है। राज्य सरकार अपने संसाधनों से छात्र छात्राओं को दो जोड़ी यूनिफॉर्म, स्वेटर, जूता, मोजा इत्यादि भी उपलब्ध करा रही है। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार के प्रयासों से आज प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों में मौजूद परिषदीय विद्यालयों की तस्वीर बदल गई है। इन स्कूलों में आज यूनिफॉर्म पहने हुए बच्चे दिखाई देते हैं। इन स्कूलों में शौचालय, स्वच्छ पेयजल, फर्नीचर इत्यादि की सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है। इन्हें विद्युतीकरण कृत भी किया गया है। लाइब्रेरी की भी स्थापना की गई। अगले सौ दिनों में सभी परिषदीय विद्यालयों में पाइप पेयजल उपलब्ध करा दिया जाएगा। माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा कि तकनीकी के विस्तार से आज शिक्षा का स्वरूप बदल रहा है। ऑनलाइन कक्षाएं चल रही हैं। उन्होंने नवनियुक्त शिक्षकों से अपेक्षा की कि वे टेक्नोसेवी होने के नाते इसका प्रभावी इस्तेमाल करेंगे और छात्रों को आवश्यकता अनुसार ऑनलाइन शिक्षा की सुविधा भी उपलब्ध कराएंगे। उन्होंने दूरदर्शन के शैक्षणिक कार्यक्रमों से छात्र छात्राओं को जोड़ने की अपेक्षा की। कोरोना काल में राज्य सरकार द्वारा टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर वंचितों को डीबीटी कर सहायता पहुंचाई गई। माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा कि राज्य सरकार द्वारा परिषदीय विद्यालयों एवं कक्षा कक्षों का रूपांतरण किया गया है। इसके अलावा छात्र लर्निंग आउटकम में सुधार को मॉनिटर किया जा रहा है। शिक्षकों द्वारा नवाचारी कक्षा प्रशिक्षण पर फोकस किया जा रहा है। साथ ही शिक्षकों के अकादमिक कार्यों में समय को बढ़ाया गया है। न्याय संगत कक्षा कक्ष स्थापित किए गए हैं। दीक्षा पोर्टल के माध्यम से शिक्षकों द्वारा अतिरिक्त डिजिटल सामग्री का उपयोग करते हुए शिक्षण को रुचिकर एवं प्रभावी बनाया जा रहा है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा कि बेसिक शिक्षा परिषद में पिछले तीन सालों में बुनियादी परिवर्तन आए हैं। मानव संपदा पोर्टल एवं दीक्षा ऐप के माध्यम से शिक्षकों के अधिष्ठान संबंधी प्रकरणों का प्रबंधन सुनिश्चित किया जा रहा है। साथ ही शिक्षक प्रशिक्षण ऑनलाइन की व्यवस्था की गई है। आज उन्हें सभी जानकारियां ऑनलाइन उपलब्ध हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा कि अभी कोरोना का संकट टला नहीं है, ऐसे में शिक्षकगण परिषदीय विद्यालयों में पढ़ने वाले विद्यार्थियों को इसके संबंध में जागरूक करें। इससे कोरोना की चेन को तोड़ने में मदद मिलेगी। कार्यक्रम के दौरान माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा जनपद लखनऊ हेतु चयनित पांच सहायक अध्यापकों सुश्री मंजुला त्रिपाठी, सुश्री तनुजा सिंह, प्रिंस पटेल, श्री कुणाल गौतम तथा सुश्री कविता कुमार गोंड को नियुक्ति पत्र वितरित किए गए। प्रदेश के सभी पचहत्तर जनपदों में चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र जनप्रतिनिधिगण के कर कमलों से वितरित किए जाएंगे। माननीय मुख्यमंत्री जी ने जनपद बांदा से चयनित श्री लखन स्वरूप चंदेल, जनपद गोरखपुर से चयनित सुश्री बबीता मौर्य तथा सुश्री आभा चतुर्वेदी, जनपद सिद्धार्थनगर से श्री राजकुमार यादव तथा सुश्री प्रज्ञा, जनपद वाराणसी की सुश्री सोनल चतुर्वेदी तथा सुश्री रीशा कुमारी, जनपद शाहजहांपुर के श्री आदिल हुसैन तथा सुश्री अर्चना गंगवार तथा जनपद बरेली की सुश्री निषाद बेगम तथा श्री रोहितेश गौतम से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से वार्तालाप कर उनका चयन होने पर बधाई दी। उन्होंने सभी चयनित अध्यापकों से अपेक्षा की कि वे शासन की मंशा के अनुरूप पूरी मेहनत से बच्चों को पढ़ाएंगे ताकि देश और प्रदेश का भविष्य उज्जवल बन सके। कार्यक्रम को बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार डॉक्टर सतीश चंद्र द्विवेदी जी ने भी संबोधित किया। इस अवसर पर मुख्य सचिव श्री आर के तिवारी, अपर मुख्य सचिव बेसिक शिक्षा श्रीमती रेणुका कुमार, अपर मुख्य सचिव एमएसएमई एवं सूचना श्री नवनीत सहगल, अपर मुख्य सचिव मुख्यमंत्री श्री एस पी गोयल, सूचना निदेशक श्री शिशिर सहित बेसिक शिक्षा विभाग के अन्य वरिष्ठ अधिकारीगण मौजूद थे। तो दोस्तों, ये रही पूरी की पूरी इकतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर शिक्षकों का जो भर्ती में नियुक्ति पत्र निर्गत किया गया और बेसिक शिक्षा की जो तस्वीर प्रस्तुत की गई उसका सार। सभी शिक्षक पद पे सुशोभित हमारे नवनियुक्त प्राथमिक शिक्षकों को हार्दिक बधाई, शुभकामनाएं, इस आशा के साथ कि आप बेसिक शिक्षा में जा कर के बच्चों को पढ़ाएंगे और पूरी ईमानदारी से अपने कर्तव्यों, दायित्वों का निष्ठापूर्वक निर्वहन करेंगे और बेसिक शिक्षा की तस्वीर को बदल कर अपने गुरु पद की गरिमा को दोस्तों सिद्ध करेंगे। इसी और आशा और विश्वास के साथ तो वाणी को विराम देंगे। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक करें, चैनल पे कमेंट करें। लेकिन अगर आप डीसी ट्रेनिंग प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश इस खूबसूरत यूट्यूब चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.